हेलो फ्रेंज आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल इंग्लिश स्वेज दिलिप सर में स्वागत है तो दोस्तों आज की सेसन में हम लोग कछा 12 की एक वेरी वेरी इंपोर्टेंट पोयम फायर हैं का अध्यान करेंगे आपके साथ डिसकर्स करेंगे इसके जो आपके स सबसे पहले जो इंटरॉक्शन पार्ट है उसके जो मत्रपूर्पूर्पॉइंट है वह आपके सामने आपके बोर्ड पे दिखाई दे रहा होगा आपके अप्जेक्टिव प्रस्नों के लिए इनको जानना बहुत इंपोर्टेंट है इसलिए दोस्तों बिदाउट दोस्तों सबसे पहले हमको अपने चाप्टर का नाम या दोना चाहिए जिसका नाम है फायर हैं अगनी वंदना दोस्तों इसके जो रचनकार हुआ आपके हैं केकी नसरवान जी दारु वाला अब देखिए इसे हम केकी एंड दारु वाला भी बोलते हैं इनके फीता का नाम था एंजी दारु वाला दोस्तों इनका जनम आपका पकिस्तान के लाहौर में हुआ था टू अपार्सी फिर्ड या दखिए इक पार्सी परवार में हुआ था जैसे इनके धर्व के बारे में भी पुछा जाएगा तो आप पार्सी बोल सकते हैं या जर जरम लाहौर में हुआ था दोस्तों इनका जरम तो लाहौर में हुआ था लेकिन अनिस सब पैतालीस में जब अभी भारत का विभादर नहीं हुआ था उसके पहले ही या लाहौर से भारत में जुनागर आए और तब वहां से रामपुर चले गए इसे लिए इन्हें हम इंडि पोएट और सौर्ट स्टोरी राइटर इन इंग्लिश तो वह अंग्रेजी के एक भारतिय कभी और लगु कहानियों के लेखक हैं यह अपनी से अधिकारी के रुप में भी अपनी सेवा भारत सरकार में दी है दोस्तों अब इनकी बात करते हैं अवार्ड की तो दोस्तों किस लिए मिला था यह भी हमारे परिछा में अब्जेक्टिव कोश्चन के रुप में आ सकते हैं पर इस पोईटरी कलेक्शन उनके कभीताओं के संद्रह के लिए उनके एक कभीता के संद्रह के लिए और दोस्तों कभीता का नाम है आपका जाड कीपर अफ्क देड याद खेगा जाड कीपर अफ्क द डेड तो इनको एक अवार्ड मिला था आपका जाड कीपर अफ्क देड इसके अलावा इनकी अवार्ड की हम बात करें proactive मिला था पदम स्री याँ चो defyator देड के लिए मिला था इंको शाहित यह अकेडमी ओवार्ड इसके अलावा इनको मिला था पदम श्री जो भारत का 41ाएस्ट सीमिलियन अवार्ड है भारत के मिला था पदम श्री दु हजार चावज़ा में in 2014 2014 2014 में मिला था इनको प्रदम्ष्री तो आपको अभी तक यहां से जो पॉइंट या जखना है दोस्तों इनका जनम हुआ था 1937 में लहर में लेकिन वह भारत आगे भारत के भी भाजन से पहले वह सबसे पहले जुनागर आए तब वह राम पूल गए और इसके लबा हुआ है एक इंडियन पोईट एंड शॉर्ट एस्टोरी राइटर है या जखी का इंडियन पोईट है पुछागा सब्पते हैं कि केकियन दादुवाला कहां कहा है तो इसको हम देखेंगे तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और जो भी इंपोटेंट प अब्जेक्टिब्स को देखते हैं तो यहां पे कभी अपने सब्दों में कभीता का एक डेफनिशन दिया है जिसको याद करना बहुत ही इंपोटेंट है लिखते हैं कि his poetry is in his own words कभीता उनहीं के सब्दों में a totally impressiveistic recording of subjective responses अफ है तो हिंदी अंत से निकलेगा कभीता उनके सब्दों में subjective बेखती परक प्रतिक्रियाओं का एक पूरी तरह से प्रभावसाली recording होता है आज बढ़ते हैं जोस्तों the themes of his poetry उनके कभीताओं के जो बिशाय होते हैं न वो होते हैं आपके प्रेम मृतु, प्रेम मृतु, वर्चस्व, दोस्दर्सिता अफ है तो दोस्तों हिंदी यहां अंत में चले जाएंगे मानुनिये समाज की दुर्दसा और हिंसा होता है यहां पे आर दोस्तों जो आया है यह आपके poetry के लिए नहीं आया है यह आपके theme के लिए है theme आपका जो नाउन है plural है तो यहां पे आर भी plural आएगा क्योंकि जब off की सायता से दो नाउन को जोडते हैं तो पहले वाले नाउन के अंसार आपका भर बाता है आगे बढ़ते हैं he writes with intensity and vigor involved in his poetic creation दोस्तों वे अपने कविताओं की जो या काब्यों की सनरचना में जो लिखते हैं बहुत ही तिविता और धृता के साथ लिखते हैं आगे बढ़ते हैं दोस्तों his important works उनकी जो महत्तपूर रचनाए हैं दोस्तों वर्क मिस्काम होता है जब उसके अंत में हम एस जोर देते हैं तो उसका हिंदू है रचनाए अंगर औरियन जिसका प्रकाशन 1970 में हुआ था उसके बाद है आप्रीशन इन आप्रील 1971 अनिस एक अर्टर में इसका प्रकाशन हुआ था और तो दोस्तों यह कुछ इंपोर्टेंट पॉइंट्स थे आपके कभी के बारे में इसमें से खास रूप से आप याद रखेगा कि यह एक इंडियन सौर्ट एस्टरी राइटर और पोएड थे तो दोस्तों इसके बाद अब हम लोग अपने पोएम के लाइं वे लाइन ताकि मैं कोई भी निव वीडियो अपलोड करू तो सबसे पहले आप तक पहुंचे तो चले दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं और अपने पोएम के एक्स्प्लानेशन को देखते हैं तो कवीता शुरू करने से पहले आप एक बार इसका थीम जान लेजिए हमारे जो कभी है केकी या दारूर वाला वह एक पार्शी धर्म के थे जिने हम जरुस्टेरियन भी बोल सकते हैं और फ्र्वक के लोग अगनी को अपना पभीत्र देध्युता मानते हैं व्योग अपनी मृत्त को अग्ली के हावाले नहीं करते हैं अठा तो जलाते नहीं और इसी थीम के यह एक कभीता है जिसमें ले ख़ण्यक हानी के बारे में कुछ बास करते हैं और दोस्तों यहां पर आपको एक वर्ड दिखाई दे रहा है कि दो बॉर्णिंग घाट जलता हुआ घाट अथा एक ऐसा अस्थान जहां पर हिंदू के मिर्टक को सौद दाह किया जा रहा है जलाया जा रहा है उसी का बॉर्णन है भ्यान से देखिएगा दो बॉर्णिंग इरॉप्टेड फॉस्फोरेंस से एंड वांडरिंग भोस लाइट स्ट्राइटन पास्ट बाइं दोस्तों बॉर्णिंग घाट मिस होगा आपका जलता हुआ घाट एक ऐसा अस्थान जहां पर मृत्यों को जडाया जाता है इरॉप्ट मिस होता है दोस्तों निकलना यहां पर रॉस्मी का आपका रॉस्मी क्या होगा रॉस्मी होगा याद रखिएगा एंड वांडरिंग भोस दोस्तों वांडर मिस होता है भूमना घोस्त मिस होता है भूत और लाइट मिस होता है प्रकास यहां यहां पर सब्देट के रुख में आया है क्योंकि यहां पर होता है आपका राहगीर तो वांदरिंग हो लाइट मिसोगा सो दां से निकलने या सो धां से होने वाला प्रकास अथा यह 5 प्रकास होता है घुट को Felix अथा जहां प्रित steht को हो जलाते हैं तो वहां उस आस्थान से उस उबने से कुछ लपते उठती कुछ फ्लेम्स उपर होते हैं तो उसी को लेखक ने वांडरिंग हो स्लाइज कहा है सो दहा से उत्पन होने वाला प्रकास प्रीटेंड मिस होता है धराना या भैवित करना पासोस बैद तो जो यहां पे लेखक बोलें कि जो बर्निंग घात है यह जलता हुआ घात है इससे र और अपनी निकलती है यह आने जाने वाले वाले लोगों को क्या कर देती है भैवित कर देती हुए डंडे द certific कैसे जैसे ही यह जो प्रकास है वह हडियों के बीच पढ़ता है पढ़ता है एक बाद लेखक अपने पीता के साथ एक सुबह में रिवर्ड बैंक, बैंक में सोता है दोस्तों किनारा एन घाट, एक नदी के किनारे, एक घाट पर वह लोग टहल रहे थे तभी कर वह लोग, वही साथ एंबर्स, लूजिंग देर क्रुएल रेड्नेस हम लोगों ने एक अंगारे को देखा अंगारा मिस क्या होगा दोस्तों, जब कोई आपका कोईला जलता है तो जो उसकी लालिमा होती है, वही होता है आपका एंबर्स अंगारा लोजिंग देर क्रुएल रेड्नेस, रेड मिस होता है रेड्नेस मिस होता है लाली, क्रुएल मिस होता है क्रूल, तो लेखा के यहां पे जो जलते है तो उनके जो जलने की प्रखिडिया है तो वहां पे वह क्या है एक अंगारों की तरह देखते है जो उनका हटी जलता है तो उसकी तुल्ला किया है क्रूइल रेडनेस तो रिशां एमबर्स लुदिंग रेडनेस तु दा ग्रे एस वे लोग भूरी राक में बदल गाते हैं तु दा ग्रे एस कैसे डायट ये जो ग्रे एस है यो क्या कर देता है उसका निकल जाता है भूरा राख जैसके आपका जो अगनी होता है उसके चारओ तरफसे जो राथ होता है उबाड़ता जाता है टा लेखक उसी को बोलते हैं जो जो अध्य जले हुए अंगों कुछ तो उसमें जब जलता है तो क्या होता है उसमें रोस्टनी होती है बडी में क्या होता है प्रकास निकलता है और वहीड प्रकास लिखा बोले हो आने-प्रकास हड्यूं also light। आने-जाने मेले लोगों को क्या करता है दर्च करता है दर्च मतलबर उत्या मॉन्सटमी को क्रदिते प्रकास हड्यूं से परने कीपुचर तो उसमेंещ से क्या निकलता है आपका एक रोस्नी निकलता है वही लोगों को भ्यावित कर देता है तो दोस्तो इस सेसन में इतना है और वी दो दो एस्टेंजा बचे हुआ इस पोएम के वह हम लोग अगले वीडियो में देखेंगे तो दोस्तो वीडियो को अंतर देखने के लिए आप सभी का सुपिया